राधे राधे गुरु जी। अ, मेरा एक सवाल है, लेकिन उससे पहले ये मेरी माँ है जो सुबह से आपको फॉलो कर रही है, तो ये पिछले 15-16 सालों से नींद की गोली लेती थी सोने के लिए।
जी बेटा, राधे राधे। अच्छा,
हाँ, और अभी साल भी नहीं हुआ है आपको सुने, और इनका कर्ता भाव इतना गिर गया है कि अब उन्होंने गोली लेना छोड़ दिया।
वाह, दवाई गोली छूट रही है कथा से।
और मैं बोलती थी तो कुछ नहीं मानती थी, अब आपके पीछे पीछे चाय भी छोड़ दी, एल्यूमिनियम के बर्तन भी छोड़ दिए। मुझे कभी-कभी <laughs> जेलेसी होती है कि आपको ज़्यादा मानती है मुझसे, लेकिन अभी काफ़ी अच्छा है। पहले उदास होती थी तो मुझे बात करनी पड़ी थी, पास-पास रहना पड़ता था, लेकिन अब आपको मिला देती हूँ और मुझे लगता है कि आप वहाँ से मेरे भाई होने का फ़र्ज़ निभा रहे हैं, तो उसके लिए thank you.
बिल्कुल बिल्कुल, हर बहन का भाई हूँ मैं, ये समझो। सभी माओ का बेटा बनके जो पुत्र अपनी माँ के लिए करता है वो करने की कोशिश करता हूँ। और आप सभी को सही मार्गदर्शन मिले, सही ज्ञान मिले, जो आपके जीवन में अज्ञान हावी हो रहा था वो नष्ट हो, उसकी कोशिश है।
और, अ, <laughs> मेरा एक सवाल भी है कि हमारे, अ, सनातन धर्म में दो कॉन्सेप्ट है, एक है सविकल्प समाधि और एक है निर्विकल्प समाधि।
बोलिए। ठीक है।
जिसमें, अ, सविकल्प समाधि में ऐसा बोलते हैं कि फिर भी भक्त और भगवान रहते हैं तो आप उनसे प्यार कर सको, उनके लिए नाच सको, रो सको, और निर्विकल्प समाधि में दो एक हो जाते हैं। अब कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि निर्विकल्प समाधि ही हमारा अल्टीमेट गोल है, हमें वहीं पहुंचना है, हमारे अंदर के परमात्मा को जागृत करके। और कई भगवत पंथी और भक्त कहते हैं कि जो मज़ा सविकल्प समाधि में है उसके आगे मोक्ष भी कुछ नहीं है। तो मैं अब, आप भी भगवत प्रेमी हो और भगवत पंथी हो, तो आपसे जानना चाहती हूँ कि क्या सच में सविकल्प समाधि बेस्ट है या वो फिर एक स्टेप है?
रामचरितमानस में इसका उत्तर दिया है भरत जी ने। भरत जी जब राम जी से मिलने गए तो प्रयागराज ने बोला कि आपको क्या चाहिए? तो मैं दोनों उदाहरण आपको अभी दूंगा। पहला भरत जी का सुनिए। भरत जी से कहा कि आप क्या चाहते हैं? तो भरत जी ने कहा अर्थ ना, अर्थ मतलब धन, अर्थ ना धर्म ना, मुझे कोई धर्मात्मा नहीं बनना, कोई धर्म नहीं चाहिए। अर्थ ना धर्म ना काम रुचि, कोई काम नहीं, कोई विषय वासना नहीं, कोई इंद्र पद नहीं, स्वर्ग पद नहीं। अर्थ न धर्म न काम रुचि, गति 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 मतलब गति न चाहूँ निर्वाण, न मोक्ष चाहिए, न हमें ब्रह्म पद चाहिए, न ब्रह्मलोक चाहिए, न सायुज्य, न सामीप्य, न सार्ष्टीय, ये मुक्ति नहीं चाहिए, न सामीप्य चाहिए। फिर अर्थ न धर्म न काम रुचि, गति न चाहूँ निर्वाण, जन्म जन्म रति राम पद यह वरदान नयान। हे प्रभु, हमें हर बार जन्म देना इस भारत भूमि में, ताकि हर बार वृंदावन में आके बिहारी जी का दर्शन करें, कथा सुने, कथा सुनाएं, सेवा करें, आनंद से सबको हंसाएं। इसलिए भगवान से प्रार्थना, प्रभु आपके लोक में जाएंगे तो कैद हो जाएंगे, वहीं पड़े पड़े हमारा तो मन लगेगा नहीं, तो इसलिए प्रभु आप बार बार संसार में भेजते रहना और अपने चरणों की भक्ति देके जब भी भेजना। अब ये दूसरी बात समझो, अब राजा बलि, सॉरी बाली, जब बाली मरने लगा तो बाली ने क्या कहा? अब नाथ करि करुणा विलोकहूँ देहु जो बर मागहूँ, जेहि योनि जन्महु कर्म बसता राम पद अनुरागहूँ। जिस योनि में मेरा जन्म हो प्रभु, मैं कर्मवश जहाँ जाऊँ, मैं यदि, मैं यदि मक्खी भी बनूं कर्मवश, तो वो मक्खी बनाना जो बिहारी जी के मंदिर की मक्खी है, कम से कम उनके चरणों में तो बैठ जाऊंगी। तो ऐसी मक्खी भी बनना पसंद है। उस नाली का कीड़ा भी बना दोगे तो चलेगा जिस नाली में बिहारी जी के चरणामृत का जल गुजरता हो जहाँ से। तो ऐसा भक्त कहते हैं कि हमें, हमें मोक्ष नहीं चाहिए, हमें तो जन्म जन्म रति राम पद, हमें आपके आ, प्रेम चाहिए, भक्ति चाहिए, जहाँ रहें, जिस योनि में रहें, आपके लिए तड़पते रहें, आपके लिए रोते रहें, कथा सुनते रहें, कथा सुनाते रहें, ये मांगता है भक्त। अब यही बात भागवत जी में चलो, भागवत जी में एक श्लोक है, न नाक पृष्ठम न च पारमेष्ठ्यम न सार्वभौमं न रसाधिपत्यं न योग सिद्धि रपुनर्भवं वा समंजसत्वां विरहैयकांक्षे। मैं आपके लिए विरह मतलब आपके लिए रोता रहूं, ये कहा है भागवत जी में, आपके लिए तड़पता रहूं, आपके लिए रोता रहूं, आप जहां भेजेंगे प्रभु, मैं अपने से नहीं कहता कि मुझे मोक्ष ही चाहिए, जो आपकी मर्जी है वो देना, बस अपने चरणों से जोड़ के रखना, ये भक्त की कामना है।
ठीक है, तो आ, मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि वो आपको और हमको हमेशा भक्त रखे।
जिस योनि में भेजें बस अपना बना के भेजें, अपने चरणों का स्मरण भक्ति दे के भेजें। हे नाथ मैं आपको कभी भूलूं नहीं। बोलो एक बार, हे नाथ मैं आपको कभी किसी भी जन्म में रहूं, किसी भी योनि में रहूं, पर नाथ मैं आपको कभी भूलूं नहीं।